चीकोंद रेस्पीज को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचें यादेवी सरभूतेशु मात्री रुपे निसंस्तिता नमस्तसे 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 नमो नमा नमस्ता दोस्तों हरे पृष्णा मेरी इस चैनल पर आपका स्वागत है आप सब को जैम आता दी आज छटा नराता है और आज हम मा दुरुगा के छटे रुप मा कात्याईनी की पूजा करेंगे शास्त्रों के उसार महर्षी कात्याई ने मा भगवती जैसी पुत्री पाने की इच्छा प्रगट की और उन्होंने चाहा कि उनके एक सरंबन संपन पुत्री पैदा हो जो की मा भगवती ही हो मा भगवती ने उनकी ये इच्छा पूरी की इस कारण उनका नाम कात्याइनी पड़ा क्योंकि भगवती ने कात्याइन डिशी के घर जनम लिया था मा कात्याइनी ब्रज भूमी की अधिश्ठात्री के रुप में प्रतिष्ठित है शायद इसी लिए ब्रज की गोपियां भगवान शिरी कृष्ण को पती के रुप में पाने के लिए मा कात्याईनी की यहुना के तट पर पूजा करती थी मा कात्याईनी की चार भुजाए हैं इनका रंग सोने की तरह चमकता है और आज के दिन इनको शेहद का भोग लगता है जो लोग या जो बच्चे शोध की पढ़ाई कर रहे हैं या जिस पर रिसर्च की पढ़ाई कर रहे हैं तो उनको मा कात्याईनी की पूजा अर्चना तो आज मैं माकात्याइनी की पूजा करूंगी रोजाना की तरह ही आज भी हम इसके उपर से पतिला टाइने और देखेंगे कि जो यह भी तो काफी बड़े होई दे हैं इनको मैं पानी डालूँगी तांकि इनकी मिक्ती सूख्य नहीं तिक करेंगे गंपती जी की पूजा मा माता रहने के चर्णों की अब मैं करूंगी माकात्याइनी की आर्थी आर्थी तो बोधी जो दुर्गा माता की होती है बोई करेंगे लेकिन आज माता से सबसे ज़्यादा यह मांगेगे की हमें बुद्धी दे के तो आज मैंने की मात का त्याइनी की पूजा आप भी करें स्पेशल यह था कि आज मैंने उन्हें पह्न का भोग लगाया आप भी उनसे कॉनके नहीं अपने बच्चों को और खुद भी खाएं और जो शेहल हमने माता के लिए बोग के लिए रखाय उसे खाने के बाद जो थोड़ा बहुत पचे आप अपनी स्किन पर भी उसे अपलाई कर सकते हैं आज की जो देवी है वो रूप और संदरय प्रदान करती है तो आपको भी रूप और संदरय जरूर मिलीगा मैं कात्याईनी देवी को जब भी शैद का भोग लगाती हूँ तो मैं उसके बाद अपने चेरे पर अपलाई जरूर करती हूँ आप भी जरूर करें और रूप को संदरय को पाएं वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले धन्यवाद हरे कृष्णा जैमाता दूए